राजाराम सर, मैं आपके पास आ जाता हूँ जब तक संजय सर आते हैं। सर, जिस तरीके के मुद्दों की बात हो रही है, अभी हमारे दर्शक भी कह रहे हैं कि भाई युवा जो है वो बेरोजगारी में त्रस्त है, किसान जो है वो कर्जे में त्रस्त है और मित्रों के लिए सारे काम हो रहे हैं। आंकड़े कह रहे हैं कि भाई जो इस तरीके के मुद्दे हैं, इन्हीं मुद्दों को रख करके जनता जो है वो वोट करने जा रही है। खास करके गरीब और मध्यम वर्ग की बात इन, इस सर्वे में कही गई है, जो सर्वे सी एस डी एस और लोकनीति लेकर के आया है। कितना प्रभावित करेगा ये चुनाव को? क्योंकि चुनाव के चरण शुरू हो चुके हैं और बात अभी भी सत्ता पक्ष की तरफ से, किसी भी नेता की तरफ से अभी तक जो है जनता से जुड़े हुए मुद्दों पर कोई भाषण नहीं दिया गया है, कि कहीं कोई वक्तव्य नहीं आया है, किसी तरह का कोई वादा नहीं किया जा रहा है।
राय साहब, दरअसल जो भाजपा के दो टर्म पिछले आए, वो दोनों चुनाव में भी भाजपा की ओर से कोई मुद्दे नहीं थे। मेरा मानना है मुद्दों को लेकर उन्होंने चुनाव तब भी नहीं लड़ा था। वो मास वोटर पोलराइजेशन के लिए प्रयास करते थे इन चुनाव के पहले, और कभी राम मंदिर के नाम पे, कभी पुरुलिया के नाम पे सफल रहे। अभी तक इस चुनाव में लेकिन स्थिति अलग है, ना कोई नारे हैं बड़े, 400 पार का नारा दे रहे हैं, लेकिन उसका कोई आधार नहीं है कि 400 पार का क्या है आधार, तो कोई आधार नहीं है, बस एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रहे हैं। राम मंदिर का जो मसला था वो ऑलरेडी वो फटा, वो जो है वो रॉकेट चल चुका है और दोबारा नहीं चलने वाला। <clears throat> अब इनके पास मुद्दों की बात करने के लिए कुछ बचा नहीं, क्योंकि इन्होंने आपने कहा भी घोषणा पत्र इनका जारी नहीं हुआ, तो घोषणा पत्र में मुद्दे हावी रहते हैं। तो आप देखेंगे कि पिछले राज्य के चुनाव में भी इनके घोषणा पत्र चुनाव के एक दिन पहले, दो दिन पहले जारी होते थे, क्योंकि घोषणा पत्र को लेके इनको न तो विश्वास है, न उसे कुछ पूरा करने को लेके कोई मंशा है, न कोई नीति है, तो काहे का घोषणा पत्र? भाई घोषणा पत्र जारी करने के बाद अपने मतदाताओं तक पहुंचाने के लिए कम से कम एक महीना का टाइम चाहिए होता है। अगर कोई पार्टी दो दिन पहले घोषणा पत्र जारी करती है, अभी उन्नीस को पहला चुनाव है, पहले दौर का चुनाव है, अठारह को खत्म हो जाएगा इसका प्रचार, तो आपके बचे केवल पांच दिन और अभी तक आपका घोषणा पत्र नहीं है जारी हुआ। तो इससे आप समझ सकते हैं कि मुद्दे जो है, ये मुद्दे का इनके लिए चुनाव में कोई महत्व नहीं है। अगर मुद्दे, मुद्दों का कोई महत्व होता तो चुनाव मुद्दे कहाँ से रिफ्लेक्ट होते हैं? मुद्दे पार्टी के घोषणा पत्र में जुड़ते हैं। अब इसलिए भी महत्व नहीं है क्योंकि देखिए अमूमन इसमें जो मैं आप यकीन मानिए कि जब जब हमेशा आप फ़िल्म देख लीजिए, नेटफ्लिक्स लगा लीजिए, ओटी लगा लीजिए, पूरा डाटा रहता है। जैसे ही डिबेट में जाते हैं वैसे ही डाटा डाउन हो जाता है, वैसे ही कटने लगता है। अब इसके पीछे कौन सा तिलिस्म है मुझे नहीं मालूम, लेकिन कुछ तो है। तो मैं तिलिस्म की बात हुई तो मैं एक चीज ज़रूर जोड़ना चाहूँगा कि जब कोई पार्टी मुद्दों से इतर मुद्दे मुद्दे का ज़िक्र ही नहीं करती, घोषणा पत्र पे उसको कोई भरोसा ही नहीं है, घोषणा पत्र को केवल एक औपचारिकता के रूप में जारी करती है और बाकी उसको कोई लेना देना नहीं, बावजूद क्या उसके आत्मविश्वास का राज है कि वो 400 पार का दावा करती। जरा सोचें तो भाई, मुद्दों की बात अगर होती, किसानों के मुद्दों की बात होती, तो इस देश में सबसे बड़ा वोटर वर्ग किसान जो है इनसे नाराज़ है। ये सबको पता है, साढ़े सात सौ से ज़्यादा किसान इनकी देहरी पे, दिल्ली के देहरी पे मर चुके हैं, शहादत दे चुके हैं, जान दे चुके हैं। अब उसके बाद रोजगारों की बात करिए तो आप मुद्दे रोज़गार पे बात करने के लायक आपके पास आपका चेहरा ही नहीं है। आप साल में दो करोड़ रोज़गार देने की बात करते थे, अब बीस लाख नहीं दे पाए, तो आप किस आधार पे उस मुद्दे पे बात करेंगे, किस आधार पे घोषणा पत्र में उसकी बात रखेंगे? तो निश्चित रूप से आप मुँह छुपाएँगे, वोट वोट के दो दिन पहले आपका घोषणा पत्र आएगा, उसके रोज़गार की बात होगी, लेकिन वो बात केवल लिखी होगी बस, करने के लिए नहीं होगी। तो <coughs> ऐसी हालत में मैं बार बार कहता हूँ कि मुद्दों की बात के लिए छत्तीसगढ़ का उदा चुनाव एक उदाहरण है। अस्सी प्रतिशत किसान वोटर वहाँ पे, सबसे बड़ा मुद्दा किसानों का, अस्सी प्रतिशत किसान जो है धान के किसान, और धान की कीमत जो है बत्तीस सौ रुपया कांग्रेस दे रही थी, उन्होंने वादा किया था, और भाजपा ने इकतीस सौ किया था। बोनस की बात थी, महिलाओं को भाजपा ने एक हज़ार की बात कही थी देने की हर महीने, और कांग्रेस ने डेढ़ हज़ार देने की बात कही थी। छत्तीसगढ़ इकलौता राज्य है, चौवालीस प्रतिशत जंगल है वहाँ पे, और एक बहुत बड़ा वोटर जो है वो जंगलों से जुड़ा है। बारह लाख, साढ़े बारह लाख परिवार हैं जो सीधे सीधे वनोपज पे जुड़े हैं। उनको साल में जो बोनस था साढ़े पाँच हज़ार भाजपा ने कहा, साढ़े छह हज़ार कांग्रेस देने वाली थी। वोटर का विश्वास भाजपा पे बिल्कुल नहीं था, क्योंकि इससे पहले उन्होंने तीन सौ रुपया धान पे बोनस का प्रति क्विंटल का वादा करके नहीं दिया था। किसान बिल्कुल जानते थे कि ये वादा करके भी मुकर जाएँगे। कांग्रेस ने बहुत बड़ा दांव खेला था। पिछले बार चुनाव में उन्होंने कर्ज मुक्ति की बात कही थी, इस बार भी कर्ज मुक्ति का वादा किया था। ये बहुत बड़े मुद्दे थे, अस्सी प्रतिशत वोटर के मुद्दे थे, और पूरा जनमत तैयार था कि कांग्रेस प्रचंड बहुमत के साथ आ रही है, ये तय था। यहाँ तक कि भाजपा के नेताओं से मैं बात करता था तो वो भी कहते थे कि भाई परिवार पे यार कृषि लोन है हम लोगों का, दो सभी का मिला के ढाई तीन लाख रुपया कांग्रेस माफ कर रही है, हमारी पार्टी को हमने इतना कहा लेकिन वो तो कर्जा माफी का आ, उन्होंने ना घोषणा किया, ना कोई वादा किया। कई जगह हम बोले थे हमारी पार्टी करेगी, हम तो फंस गए हैं, कुछ नेताओं ने भी कहा। उन्होंने कहा मेरे घर के लोग वोट नहीं देंगे। कौन कौन किसान भैया बत्तीस सौ रुपया वाले को देगा या इकतीस सौ वाले को देगा? दूसरा, इकतीस सौ वाला तो बोल के भी नहीं देता है। इकतीस सौ भाजपा ने इससे पहले बोनस का वादा करके भी नहीं दिया था, वादा खिलाफी की थी, सबको पता ही था पहले से, किसान उसके लिए आंदोलन कर चुके थे। तो ये था कि भाई कांग्रेस ने बोला था, धान खरीदा था, बोनस भी दिया था और साथ ही साथ कर्ज माफ भी किया था। बावजूद इसके जब चुनाव के रिजल्ट आए तो सबके होश खड़े हो गए कि भाई वो मतलब ये समझ लीजिए कि होश फाख्ता हो गए कि ये हुआ कैसे। तो उसी दिन से हम तो बार बार कह रहे हैं कि भाई वीवीपैट में जो पर्चियाँ हैं गिनाई जाए। अभी तीन तारीख को सुनवाई का डेट था, फिर उसको आगे बढ़ा दिया। लगातार हम बार बार सुप्रीम कोर्ट से अपील कर रहे हैं कि निष्पक्ष न्याय निष्पक्ष न्याय जो है वह सुप्रीम कोर्ट सुनिश्चित करती है और वोटर्स जो है, करोड़ों की संख्या में वोटर हैं जिनका अब इस सिस्टम ईवीएम से विश्वास हिल रहा है। ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट एक वोटर एक वोटर को भी आश्वस्त करना सरकार का, इलेक्शन कमीशन का काम है कि उसका वोट, वोटर का वोट जिसे वो देना चाहता था उस तक जा रहा है। और अगर इसमें संदेह हो रहा है, पैदा हो रहा है, अगर इसमें विश्वास हिल गया है वोटर का, ऐसी स्थिति में जब ऑलरेडी व्यवस्था है कि वीवीपैट की पर्चियाँ गिनी जा सकती है, तो इसको लेके लगातार कई संगठनों ने अपील की हुई है और हम ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की का आदेश आए कि वो पर्चियाँ गिनी जाएँ वीवीपैट की, अन्यथा पर्चियों का फिर गिनने का मतलब ही क्या है अगर आप गिन नहीं रहे हैं तो। तो हमें अभी भी उम्मीद है, क्योंकि लग रहा है 19 तारीख के पहले दौर के बाद भी शायद सुनवाई हो, लेकिन वोट गिने जाने में अभी काफी वक्त है। तो हमें पूरी भी उम्मीद है कि अगर सारे वोट गिने गए, निष्पक्ष चुनाव हुआ, इलेक्शन कमीशन ने निष्पक्ष चुनाव कराया, तो निश्चित रूप से मानिए ये मुद्दे के जो आपकी लोकनीति के जो सर्वे हैं, लोकनीति के पिछले सर्वे उन्नीस के बाद से आप देख लीजिए तो उनके जो सर्वे चाहे भारतीय युवाओं पर हो, चाहे लोकतंत्र पे हो, चाहे अंतर्राष्ट्रीय नीतियों पे हो, जितने सर्वे रखे हुए हैं आज भी उनके सर्वे कितने प्रासंगिक हैं, कितने विश्वसनीय हैं, उनके डाटा आप जाँच कर सकते हो। तो ऐसी स्थिति में लोकनीति सर्वे अगर कहते हैं कि महँगाई मुद्दा है, तो महँगाई वैसे भी मुद्दा है। अब इसको समझने के लिए कोई बहुत बड़ा अर्थशास्त्री होना जरूरी नहीं है कि जब 107 रुपया में क्रूड ऑयल आ रहा था, 107 रुपए पे, उस समय गैस 412 रुपए में मिल रही थी। 107 रुपया में सरकार खरीद के क्रूड ऑयल, उससे जो गैस बनता है 412 में मिल रही थी, और वही क्रूड ऑयल का जो रेट छिहत्तर रुपया डॉलर प्रति, छिहत्तर डॉलर प्रति गैलन हुआ, तो उस स्थिति में 824 रुपए के आसपास।
साढ़े आठ सौ गैस का रेट हो गया। यानी यह सरकार सस्ते कीमत पे खरीद के दुगने कीमत पे पूरे देश के किसानों को गैस बेचकर इन्होंने अकूत पैसे कमाए। ठीक है, अगर जनहित की बात थी तो एक गरीब आदमी के, अब गैस जलाने वाला आदमी कोई बहुत बड़ा रईस नहीं होता है, तो जब गैस की कीमत पे जहाँ पे अनुदान की व्यवस्था थी वहाँ पे आपने दुगना तिगुना कीमत वसूल किया है उपभोक्ताओं से।
जी।
तो आज ऐसी स्थिति में समझ में आ जाता है कि महँगाई को रोकने के लिए आपका कोई न तो संकल्प है, न कोई विचार है, न कोई नीति है। अगर ऐसा होता तो उस समय निश्चित रूप से तीन सौ रुपया में गैस आप दे सकते थे, या सरकार तीन सौ रुपया में गैस दे सकती थी, मैं बताना चाह रहा हूं, और इसने बारह सौ रुपया पे आज पहुँचा दिया है गैस। तो ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से मुद्दे अगर हावी हैं, लेकिन ये मुद्दों का कोई मतलब नहीं, मैं ये चीज कहना चाहूँगा राय साहब, इन मुद्दों का कोई मतलब नहीं होगा अगर वोट, अगर वोट सही मायने में निष्पक्ष चुनाव नहीं होंगे और वोट जिसको दिया जाना चाहिए उस तक नहीं पहुंचेगा। अगर बीच में कहीं लोकतंत्र, ये लोकतंत्र की चोरी होगी, मेरा मानना होगा, लोकतंत्र का अपहरण होगा अगर ऐसा कहीं होता है, तो इसकी संभावनाओं को नकारना भी इलेक्शन कमीशन, सुप्रीम कोर्ट का दायित्व तो मैं मानता हूँ, उन्हें तय करना होगा।
जी।